जी हां दोस्तों आपको बताते इस वक्त की बिग अपडेट सामने आई है सिद्धू मुस्सेवाले जी के पैरंस को लेकर जी हां साथ तीन महीने बाद जो है सिद्धू मुस्सेवाले जी के पैरंस ने अपने बेटे सिद्धू को लेकर बहुत ही दर्दनाग खुलासा किया ह इस वक्त जैसा कि आप जानते हैं कि सिद्धू के पेरेंस पिता जी जो है खास कोर पे होस्पिटल में और मातर चरनकौर जी भी वहीं पर है और चरनकौर जी ने कल रिकौर्डिंग करके फांस से अपील भी की प्राथनाई भी की कि उनके पती के लिए बलकौर सिंग जिकले स अपने हीरे जैसे बेटे सिद्धू को लेकर आपको बता दे मा पिता को कभी भी परेशानी में नहीं देख सकता था मेरा बेटा सिद्धू साफ तोर पे मा चरनकौर जी ने ये बाते कही हैं भाबुक भी हुई इस दौरान मा चरनकौर ये बाते कहते कहते दरसल आपको बत अपने प्लिब के लिए जड़ा सीबी तिनके की समान से पारेशं को मुसीबत में हो जएसा की कि सिद्धू मुस्टेवालाऀ जी हम सब के बीच नहीं है इसे में पते बलकॉर शिंहथा दिसमान अब कैने प्लिब आजने अपक olmaz हैं अब दम से अ कणर показ कर से अपील की कि उनके पती बलकौर सिंग जी के लिए इस वक्त दूआ करे जैसे कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि देवता समान पंजाबी गायक रैपर यू कहले पॉल्टीशियन सिधू मुसेवाला जी ने अपना हर किर्दार हर रिष्टा बखूबी निभाया दिलों जांसे निभाया जब तक वो जीवित रहे आज सिधू मुसेवाला जी हमारे बीच नहीं है दोस्तों लेकिन उनकी यादे और उनकी बेमिसाल आवाज हम सब के जहन में हमेशा के लिए आमर रहेगी अपने सूपर हिट गानों से तो लोगों के दिलों पर राज किया है किया साथी साथ मुसेवाले जी ने आपको बता दे लोगों को रिष्टा निभाना भी सिखाया कि एक मा का बेटा किस तरह से बनना चाहिए एक पिता की देखरेक किस तरह से करनी चाहिए और रोल मॉडल किस तरह का होना चाहिए जिहां आज बच्चा बच्चा जो है सिद्धू मुसेवाला जी को अपना रोल मॉडल मानता है इतने महनत इतने हार्ड वर्क थे सिद्धू मुसेवाला जी अपनी महनत पर इतने कम उम्र में जो अपनी बदौलत इतन कुछ उन्होंने खड़ा कर लिया कि आज उनके माता पिता को किसी भी चीज की कमी नहीं है आपको बता दे दोस्तों चार महीना होने को जा रहा है लेकिन अभी भी सिदू मुसे वाले जी को जस्टिस जो है नहीं मिला है मा पिता होस्पिटल में है पिता एडमिड है और आपको बता दे साड़े तीन महीने तो हो ही चुके हैं चौथा महीना लगने को जा रहा है लेकिन इस वक्त भी सिदू मुसे वाले जी के मृत्यू से हर कोई सदमे में है हर कोई जो है इस वक्त एक चीज चाहता है कि जस्टिस किसी प्रकार से सिदू मुसे वाला जी को म एंकांटर कर दिया जाए उनका या फिर फासी पर चढ़ा दिया जाए ऐसे माता और पिता ने शाफ सब्दों में कहा है और फांस के भी यही राय है यही अपील है उनकी वो बार बार कॉमेंट करके यही डिमांड जो है वो कर रहे हैं सरकार से की लौरेंस और गोल्डी को जो है सिधा फांसी की सजा दे दी जाए या फिर सिधा एंकांटर कर दिया जाए और यह दो-दो सेक्योर्टी और बुलेट प्रूफ गाड़ी में बैठ कर जो जाता है वी आई पे ट्रीटमेंट के साथ यह भी खतम कर दिया जाए पेशी के दौरा ऐसी डिमांड ऐसी आते हैं और पाटी भी करते हुए नजर आते हैं कुछ पकड़े गए हैं तो कुछ अभी भी फरार है और खासतर में गोल्डी तो भागा हुआ है विदेश में कैनेडा बैठा हुए और वही बर्दुवक्कर बैठे बैठे जो है पोस्ट करता रहता है और सिध्दू के पि जिने मांसा से ही पिछले विधान सभा चुनाव में कॉंग्रेस की ओर से टिकट पर चुनाव लड़ा था जैसा कि आप सभी जानते हैं जिसमें उन्हें हार का सामना करना पड़ा था लेकिन आपको बता दे आम आदमी पार्टी के उमीदवार ने उन्हें करीब 60,000 वोट स उन्हें मात दे थी थी उस वक्त और उसके बावजूद विसितुम उससे वाला जिने हार मानने के बावजूद भी उन्होंने ये वादा किया गरीबों से कि वो ताउम्र जब तक उनकी सांसे चलती रहेगी वो गरीबों के लिए मसीहा बनकर जो है उनकी हल्प करते और सिर्फ उन्होंने वादा नहीं किया सरकार की तरह बल की काम करके भी दिखाया देखिए आपको बतादे गरीबों के लिए खास तोर पे जो इतना महंगा इलाज होता है कैंसर का इलाज उसके लिए उन्होंने अपने गाव अपने पिंड मूसा में जो इतना चोटा इणाँ बना दिया को ंते हैं मुट्ऌ करता है जो आपको बता दे जली मा पित ओकिसा पने अपने ओपर लगाना चाहिए आज वो गरीबों के लिए लगा रहे हैं माता पिता सिद्धू के और अपने बेटे का सपना पूरा कर रहे हैं आपको बता दे नीव जो है स्टार्ट कर दी गई है इटे भी लगा दी गई है और आने वाले कई सालों में जो है एक दो साल में बताये जा रहे हैं कि होस्पिट जल भी बनाया जाएगा वहाँ पर गरीब लोग जो है आगर इलाज करवा सकेंगे कम पैसो में साथ ही एम्बुलेंस की सेवा जो है वो भी फरी में रखवाई जाएगी बहुत सारी सुविधाई जो है गरीबों के लिए करके गए हैं सिद्धू मुस्सेवाला जी जो उन्हो की छेत्रों में अपनी fan following खड़ी की थी ना सिर्फ इंडिया में बलकी बाहर विदेशों में भी सिंगर रैपर और राजनेता के रूप में उब्रे मुस्सेवाले ने बेहत कम उम्र में ही बड़ा मुकाम हासिल कर लिया था जी हां सिर्फ 28 साल के थे विवादों से भी उनक की उनका असली नाम शुबदीब सिंग सिद्धू था यह सभी जानते हैं लेकिन आपको बता दे उनके पिता जी का नाम भोला सिंग भी है जो की आपको बता दे बलकौर सिंग के नाम से इस वक्त परसिद्ध है जो की सरकारी महकमे से रेटाइड हुए थे और माचरन कौर समछी जो है सरपंचनी है मुसा पिंड की मुसा गाउं की आपको बता ऐसी जो प्रसंसा करने एक बता दे जिए सरपंचनी के वक्त जो माता चरन कौर जी ने चुनाब लड़ा था सरपंचनी के तौर पर उसके लिए सिद्धू मुस्से वाला जी ने इतना ज्यादा प्रचार में अपना जी जान लगा दिया था जिसे देख हर कोई ये चहाने लगा था कि अगर बेटा हो तो सिद्धू मुस्से वाला जैसा हो और अभी भी हर मा की यही दिल की इच्छा है कि अगर बेटा हो हमारा तो सिद्धू मुस्से वाला जैसा हो जो हमारा नाम रोशन करे आपको बता दे नतीजा भी आया और उनकी नीजे जिन्दगी को लेकर भी एक बड़ा खुलासा हुआ है बताय जा रहा है कि जल्द वो शादी के बंधन में बनने वाले थे और 2022 में माचरण कौरजी ने एक इंटर्व्यू में भी ये खुलासा किया था कि अब सिदुम उस्सेवालेजी की शादी की तैयारी जो है चल बन चुका था और इस साल चुनाब खत्म होने के बाद ही उनकी शादी जो है कर देंगे ऐसे माने जो है एलान किया था वहीं आपको बता दे सिदुम उस्सेवाला जी जो थे अमन्दीप कौर के साथ रिलेशनशिप में थे उनकी लब मैरिज होने वाली थी जब उन्होंने अपने माता जी को बताया कि मुझे ये लड़की पसंद है तो मा ने तुरंत हां भर दी और उन्होंने का ठीक है मुझे भी पसंद है मेरे बेटी की खुशी में ही मेरी खुशी है इतना हीनी शादी की बाते भी जो है गुप्त रखी गई थी मुसेवाले जी के परिवार न एक सिनियर नेता की भतीजी की रूप में जानी जाती है आपको ये भी बता दे दोस्तों के मुसेवाले जी की हत्या के बाद इस बात का खुलासा हुआ की दोनों की सगाई हो चुकी थी और बहुत जल्द वो शादी करने बादा लेकिन सभी की दिल की इच्छा सपने जो है साफ जस्टिस और आप सब जरूर दुआ कीजिए प्राथनाई कीजिए कि सिदू मुसेवाला जी के पिता बलकौर सिंग जो हैं जल्द से जल्द स्वास्त होकर होस्पिटल से मुसा पेंड अपने हवेली पर लौट आए और अपने बेटे के लिए फिर से एक बार लड़ स साथ ही दोस्तों आप ये जरूर कामेंट सेक्शन के जरिए व्यक्त कीजिएगा कि सिदू मुसेवाला जी जब भी अपने माता पिता की चिंता किया करते थे परेशानी में नहीं देख पाते थे तो कैसा लगता है आपको मा बेटे का और पिता और बेटे का ये रिलेशन य जरूर अपने विचार जो है कामेंट सेक्शन के जड़िए व्यक्त कीजिएगा क्या कहना चाहेंगे आप शुबदीप सिंग सिदू जी के बारे में सिदू मुसेवाला जी के बारे में जरूर चंद शब्दे जो है कामेंट सेक्शन में व्यक्त कीजिएगा दोस्तों धन् बात